सत्रह से इक्कीस तक सांसदों पर पैंतीस करोड़ से अधिक खर्च हुए हैं।
जब तक कि ये जो खर्च है कहीं से भी जायज़ नहीं है। गरीब का बेटा है तो उस उस बाप को आप समझिए, जो बाप आपका जो वृद्ध है, है वो तो आपके लिए बाप ही ना हुआ जी। आप जब गरीब के बेटा है तो जो गरीब जो जो गरीब है वो कैसे रेल सफ़र करेगा, इस पे सोचने की ज़रूरत है। आम आदमी हवाई चप्पल से अब खाली पैर में आ गया है क्योंकि वो चप्पल खसटा के टूट गया है और उनके पास उतना पैसा नहीं कि वो चप्पल खरीद सके। नाइजीरिया जैसा देश अब भारत से आगे निकल गया है, तो आप समझ जाइए भारत का भी हाल श्रीलंका जैसा होने वाला है। जब चौकीदारे चोर निकल गया तो आप समझ सकते हैं कि जनता है <laughs> जिस चौकीदार को बैठाया गया था जनता की हिफाजत करने के लिए, वो खुद चोर निकल गया। तो यही देखिए ना कि अब दूध ये सब पे भी टैक्स लग रहा है, खाद्य सामग्री पे। आज़ादी से पहले अंग्रेजों ने ये टैक्स लगाते थे, जैसे हमारा देश आज़ाद
लगान फिल्म देखे थे, लगान में धान गेहूं का जो फसल था उस पर अंग्रेज टैक्स वसूलने आए थे, मैच हुआ था, उसी पिक्चर को बनाया गया था लगान।
हाँ।
अब वो तो लगान मोदी सरकार ले रही है।
नहीं तो ठगान कर रहे हैं, लोगों को ठग रहे हैं। चाय वाले और पकौड़ा तलने वाले के लोगों को तो इंक्रोचमेंट के नाम पे बुलडोजर से उखाड़ दिया जा रहा है। अब वो पकौड़ा बेचने लायक भी नहीं, जिनको आप रोजगार कहते थे कि हमने ऐसे रोजगार दिया लोगों ने ऐसे, आप तो उनको इंक्रोचमेंट के नाम पर भी उखाड़ रहे हो।
लोगों को शुरुआत में ही क्यों समझ में नहीं आया? जब मोदी सरकार आई थी वादा तो बहुत किया, लेकिन पाँच साल बहुत होते हैं समझने के लिए किसी को। नमस्कार, मेरा नाम कैफ है, आप The Activist देख रहे हैं। एक नारा आया था, बहुत हुई Mahangai का मार, अब की बार मोदी सरकार। लोगों ने इस पे भरोसा किया। देश के प्रधानमंत्री ने जो जुमला बोला चुनाव में, उस पर लोगों ने भरोसा किया और जम करके वोट दिया। इतना बहुमत से जिताया, इतना बहुमत दिया कि कोई रोक नहीं पाया मोदी सरकार को। एक बार नहीं, दो दो बार लोगों ने जी जान लगा करके वोट दिया, सिर्फ इसलिए कि मोदी सरकार जब देश में सत्ता में आएंगे तो लोगों को रोजगार मिलेगा, लोगों को सरकारी हर सुविधा अच्छे तरीके से मिल जाएगा, लोगों को कम टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन हुआ क्या, अब खाद्य सामग्री पर टैक्स लग रहा है। जो चीज़ें एक गरीब आदमी यूज करता है, जब कोई गरीब अस्पताल में इलाज कराने जाता है, उसके पास कुछ कोई व्यवस्था नहीं होती है, तो दूध का पैकेट लेता है और एक बिस्किट लेकर के वो खाता है और अपने मरीजों का इलाज कराता है अस्पतालों में। लेकिन अब वो भी फ्री नहीं रहा, उस पर भी सरकार टैक्स वसूल रही है। मेरे साथ हैं लेफ्ट के छात्र नेता अमन लाल, बेबाकी से बात रखते हैं हर मुद्दे पर, इनसे जानेंगे। बहुत हुई Mahangai की मार, अब की बार मोदी सरकार, खाद्य सामग्री पर भी टैक्स लग गया, क्या कहिएगा?
अब तो Mahangai की मार अब ये मार रहे हैं, और ये अब हम कहना चाहेंगे कि अब ये जो जिस तरह का नारा लाए थे, अब ये नारा अब उन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल होने वाला है। क्योंकि ये जो भी बात कहे कि हम देश के विकास के लिए आए हैं, हम हवाई चप्पल वाले को हवाई जहाज़ पे घुमाने आए हैं, लेकिन सच्चाई तो ये है कि जो हवाई चप्पल से चलने वाला था उसका फीता टूट गया घिसटाते घिसटाते। वो नहीं, आप तो जो कोरोना काल में मजदूर लोग लाखों लाखों सैकड़ों किलोमीटर वो पैदल चल के आए और वो हवाई चप्पल पे आए थे, ना कि हवाई जहाज़ से चल के आए थे।
हवाई चप्पल भी गरीबों के पास नहीं बचा।
तो आप समझ सकते हैं कि ऐसी Mahangai की मार हुई कि जो मोदी सरकार आई उसका और और ख़त्म कर दिया जनता का। जनता ने जान जनता ने तो एक तरह से कॉन्फिडेंशियल उनको लाया कि नहीं कोई आया है जो गरीबों की बात कर रहा है, देश की सुरक्षा की बात कर रहा है, देश को स्वच्छ बनाने की बात कर रहा है। लेकिन किसको मालूम था कि ये देश का देश में जो स्वच्छता अभियान की बात कर रहा है, सही बात था कि गरीबों का सफाया करने का अभियान चला रहे थे।
स्वच्छता अभियान गरीबों के लिए था, गरीबों को स्वच्छ साफ करने के लिए देश।
हाँ, आप यही देखिए ना कि अब दूध ये सब पे भी टैक्स लग रहा है, खाद्य सामग्री पे। आज़ादी से पहले अंग्रेजों ने ये टैक्स लगाते थे, आज जैसे हमारा देश आज़ाद
लगान फिल्म देखे थे, लगान में धान गेहूं का जो फसल था उस पर अंग्रेज टैक्स वसूलने आए थे, मैच हुआ था, उसी पिक्चर को बनाया गया था लगान।
हाँ।
अब वो तो लगान मोदी सरकार ले रही है।
नहीं तो ठगान कर रहे हैं, लोगों को ठग रहे हैं।
अच्छा,
आप खुद समझ सकते हैं कि जनता ने इन्हें क्यों लाया था। इसी के लिए न लाया था कि सबों को सबका साथ होगा, सबका विकास होगा। लेकिन सच्चाई तो है कि सबों का साथ नहीं है। सब लोग अब अलग अलग टूट गए हैं, जातियों के नाम पे, धर्म के नाम पे, मजहब के नाम पे। और विकास किनका हो रहा है? सिर्फ एक तबके का, वो है कैपिटलिस्ट वर्ग। और कुछ दिन पहले की खबर है कि जो हमारे अडानी है, सो कॉल्ड अडानी, अडानी जिनका 2015 से हालत खराब था, पहले के बात है, आज वो बिल गेट्स को टेक ओवर कर गया। आज वो देश का सबसे चौथा सबसे बड़ा अमीर आदमी बन गया है।
अच्छा, देश गरीबी में कहाँ पहुंच गया है? नाइजीरिया, पप्पू यादव अभी कमेंट किए हैं कि देश जो है गरीबी में नाइजीरिया से आगे निकल गया है।
हाँ तो क्या कीजिएगा, नाइजीरिया जैसा देश अब भारत से आगे निकल गया है, तो आप समझ जाइए भारत का भी हाल श्रीलंका जैसा होने वाला है। और 90% श्रीलंका वाली हालत आ गई है, क्योंकि 90% भारत कर्ज में डूबा हुआ है। इस बात को समझने की जरूरत है। भारत में तो इन्होंने जानबूझ के, आपको मैं बताता हूँ, 2 जुलाई 2021 की बात थी कि जो एक सौ इक्यानवे रूटों पर 177 ट्रेनें चलेंगी।
वो भी प्राइवेट ट्रेनें चलेंगी। और उसके कल हो का न्यूज़, एक एक जुलाई का ये बात था, दो जुलाई को आता है कि पचास परसेंट जो रेलवे की संपत्ति है वो बेच दी जाती है।
अच्छा, रेलवे की बात कर रहे हैं जी।
तो सुनिए ना, सुनिए इसी पे कि जो प्राइवेट संस्थान को आप जो जो संस्थान दे रहे हैं, पहले आप उसका हिस्ट्री जानिएगा ना जी। जो टाटा अपना एयरवेज नहीं चला पाया, उसको आप एयर इंडिया दे दिए। आप रेलवे किसको दिए आपको मालूम है, जिसके पास खुद के संसाधन नहीं है वो भारत से पचास प्रतिशत जो रेलवे के ये इंजन्स हैं वो किराए पे ले रहा है, उसका पूरा पैसा भी नहीं दे पा रहा है, उसको आप रेलवे बेच दे रहे हो। आपको यहाँ समझने की ज़रूरत है कि ये जहाँ ये जिन्होंने ये बेचा है, जिनसे बेचा है, उनकी क्या हालत है। वो देश तो डूबना ही है। सरकार
अच्छा, लोगों को इस शुरुआत में ही क्यों समझ में नहीं आया? जब मोदी सरकार आई थी, वादा तो बहुत किया, लेकिन पाँच साल बहुत होते हैं समझने के लिए किसी को। दो करोड़ रोजगार, हर पंद्रह पंद्रह लाख रुपए की बात हुई थी, काला धन वापसी की बात हुई थी, तो ये तो पहले ही टर्म की कहानी थी। लोग उस समय क्यों नहीं समझ पाए? दोबारा भी फुल बहुमत दिए,
देखिए, जनता पे फिर एक बार जुमला फेंका गया था। अभी जैसे सबको अग्निवीर बनाया जा रहा है, उस समय चौकीदार बनाया जा रहा था। तो जब चौकीदारे चोर निकल गया तो आप समझ सकते हैं कि जनता है <laughs> जिस चौकीदार को बैठाया गया था जनता की हिफाजत करने के लिए, वो खुद चोर निकल गया।
चौकीदार चोर निकल गया।
अब आप क्या कहिएगा, अडानी और अंबानी का तीन दोगुना चा, चार चौगुना मतलब कि उसकी ज़िंदगी हो गई, तरक्की हो रहा है। और आम आम आदमी हवाई चप्पल से अब खाली पैर में आ गया है, क्योंकि वो चप्पल खसटा के टूट गया है और उनके पास उतना पैसा नहीं कि वो चप्पल खरीद सके और उसको पहन के चल सके।
तो अभी आप रेलवे की बात कर रहे थे, रेल मंत्री हैं, उन्होंने कहा कि अब वरिष्ठ नागरिकों को हम मुफ्त यात्रा नहीं करा पाएंगे, क्या कहिएगा इसमें?
तो हम उनसे पूछना चाहते हैं कि जो आप जिनको कह रहे हैं कि हम मुफ्त में नहीं करवा सकते हैं, उन्हीं के टैक्सेस से आपके गवर्नमेंट ने अपने ट्रेजरी को बढ़ा, हाँ? और दूसरी बात कि वो वो, वो एक जब से वो जन्म लिए जो व्यक्ति, उन उन पे टैक्स लग जाता है। वो टैक्स बढ़ते बढ़ते वो आदमी टैक्स से जन्म भी लेता है और मरता भी है तो टैक्स ही लगता है। तो यहाँ समझने की ये ज़रूरत है ना कि अश्विनी वैष्णव जो बोल रहे हैं कि देश का कुटिया डूब जाएगा अगर हम मतलब अगर इनको फ्री में घुमाएंगे तो, तो हम पूछना चाहते हैं कि आपने क्या सोच के रेलवे की संपत्ति को बेचने का ऐलान कर दिया। सच्चाई तो ये है कि इनके हाथ में रेलवे है ही नहीं है, तो कैसे फ्री में देंगे किसी को। अब तो रेलवे अंबानी या अडानी के हाथ में चला गया है, तो वो जो चाहेंगे वही ना होगा। वो अब नया नया रूल इम्प्लीमेंट करेंगे, रेल को रेल यात्रा महंगा कर देंगे, जो रेल आम आदमियों का लाइफलाइन माना जाता था कहीं से कहीं जाने के लिए, अब आदमियों को इसके लिए सफ़र करना पड़ेगा। और जो कोरोना में प्रवासी मजदूरों की हाल है वो अब एक तरह से अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी बन के यहाँ आ जाएगी। अब लोग खुद मतलब वो तो कोरोना का पीरियड था, मजबूरी में उनको चलना पड़ा, रेल बंद हो गई। लेकिन जब रेल भी चलते रहेगी तभी उनको पैदल ही चलना पड़ेगा। मुझे तो ये सोच के आता है कि जब दशरथ मांझी को जब दिल्ली आना था तो वो जो रेल लाइन है वो पैदल नाप दिए थे दिल्ली तक का। हमको लगता है फिर से वही हालात अब सभी लोगों के साथ आने वाले हैं। आप बताइए ना, ये बताइए ना, पैंतीस दशमलव इक्कीस करोड़ रुपए जिसकी बात कर रहा है 2017 से 22 तक सांसदों सांसद सांसदों
पैदल ही चलना पड़ेगा गरीबों को। हाँ, ये चीज़ आज तक की एंकर ने ट्वीट किया है कि सत्रह से इक्कीस तक सांसदों पर पैंतीस करोड़ से अधिक खर्च हुए हैं।
जब तक कि ये जो खर्च है कहीं से भी जायज़ नहीं है। को आप एक एक को सांसद का नाम बता दीजिए जो रेल से यात्रा करता हो। अगर आप केरला के लेफ्ट सांसदों को छोड़ा दीजिए तो एक भी आप सांसद का नाम बता दीजिए जो रेल से चलता हो। एक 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 का भी नाम बता दीजिए।
कैसे चलता है?
एरोप्लेन से जाता है वो लोग। अरे यहाँ से वो पैसा बेकार का खर्च, वो गैर जरूरी खर्च किया गया। वो आम आदमियों के टैक्सेज उनके पॉकेट से निकले हुए पैसे थे, उनको खर्च किया गया। पैंतीस दशमलव इक्कीस करोड़ बहुत बड़ी रकम होती है।
यानी कि देश के जनता के पैसे से नेता घूमे ठीक है, लेकिन जो जनता पूरे जीवन अपने कमाई के हिस्से से टैक्स भरती है, दवा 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 के पैसे से टैक्स भरती है, सड़क पे चलने का टैक्स देती है, जब वो बुढ़ापे के हालत में आएगी तो सरकार से उसका कोई फायदा होने वाला नहीं है।
उससे
मान लिया जाए ये चीज़,
मान लिया जाए, जब आप बताइए संसद से सात किलोमीटर दूर एक हॉस्पिटल में एक बच्चा कहाँ पैदा लेता है? अस्पताल के बाहर लेता है। जब भारत का भविष्य जब अस्पताल के बाहर जन्म ले रहा है तो जो भारत का वर्तमान है उसको तो भाई सब्सिडी नहीं ना मिलेगा। अब वही कर रहे हैं सरकार। अब सरकार, जो सरकार बनी थी आम आदमियों के हितों के लिए, उनके अधिकारों के संरक्षण करने के लिए, आज उन्हीं का हित मारा जा रहा है। आज जो उनके हित हैं वो देश के नुकसान में है। वाह रे वाह, वो उनके नु, नुकसान में वो हित हो रहा है। पेंशन, वो पेंशन सरकार अपना पैसा नहीं देती थी, वो उन्हीं का पीएफ कटता था और उन्हीं से उनको जिंदगी जब तक वो जीते थे पेंशन मिलता था। हाँ, सरकार उस उसको तो पहले बंद किया गया।
तो उसको भी बंद कर दिएगा पेंशन जो।
अब जो वरिष्ठ नागरिक हैं उन उनका जो ये ट्रेन का सफ़र है उसको बंद किया गया। हमको लगता है आने वाला हालत हालात ऐसे होंगे कि जो उनको वृद्धा पेंशन मिलता है, जो गरीब लोगों को, जिनके बेटे वगैरह छोड़ देते हैं उनको बीच सड़क पे, तो वो कैसे कैसे वृद्धा पेंशन से ये करते हैं, वो भी बंद कर दिया जाएगा, उससे भी देश को नुकसान होगा। लेकिन हजारों करोड़ रुपया जो वो अडानी और अंबानी पे दे दे रहे हैं, और वही लोग जाके कोई अंबानी में घर खरीद ले रहा है, जिसको भारत सरकार कर चुकाने तक का पैसा नहीं है, उनको ये नहीं कर, कर्ज देना बंद करेंगे। लेकिन जो सब्सिडीज जो आम आदमियों को मिलती है उसको ज़रूर ये बंद करेंगे, जब तक कि वो सब्सिडीज और पैसे वो आम आदमियों के टैक्सेस से आता है, उनके पॉकेट से वो निकलता है, उनको ये बंद करेंगे क्योंकि उससे देश का नुकसान हो रहा है। लेकिन लाखों करोड़ रुपया जो अडानी और अंबानी की जेब में जा रहा है, उससे वो माला माल हो रहे हैं। तीन जो तीन दोगुनी और चार गुना उनका ये रात चौगुनी हो रहा है। इस पे कब बोलेंगे मोदी जी? आखिर कब तक कहते थे हम गरीब का बेटा हैं, द गरीब का बेटा है तो उस उस बाप को आप समझिए, जो बाप आपका जो वृद्ध है, हैं, वो तो आपके लिए बाप है ना हुआ जी। आप जब गरीब के बेटा हैं तो जो गरीब जो जो गरीब है वो कैसे रेल सफ़र करेगा, इस पे सोचने की ज़रूरत है। नरेंद्र मोदी आप समझ लीजिए, गरीबों की हाय खाली नहीं जाती है। आप जिस तरह से पहले आप अग्निवीर लाएं, जिसे गरीबों के बच्चों का जो भविष्य उसको अंधकार में लाने का काम किए, जो नई शिक्षा नीति है, जो गरीबों को शिक्षा से वो वंचित करने वाली जो कानून है उससे दूर किए हैं, अब ये आप कर रहे हैं। हमको तो लग रहा है कि आने वाले समय में आप ये सरकार गरीबों की सरकार नहीं होगी, अमीरों की सरकार हो जाएगी। और एक बात और समझना है कि अभी भी मौका है मोदी जी को कि जो वो वादा किए थे कि मैं गरीब का बेटा हूँ, चाय वाला का बेटा हूँ, हाँ, तो उनके लिए सोचिए। चाय वाले और पकौड़ा तलने वाले के लोगों को तो इंक्रोचमेंट के नाम पे बुलडोजर से उखाड़ दिया जा रहा है। अब वो पकौड़ा बेचने लायक भी नहीं, जिनको आप रोजगार कहते थे कि हमने ऐसे रोजगार दिया लोगों ने ऐसे, आप तो उनको इंक्रोचमेंट के नाम पर भी उखाड़ रहे हो। तो यहाँ समझने की ज़रूरत है कि इनकी कथनी या करनी में अंतर था। ये ये Mahangai पे मार नहीं आए आए थे करने, Mahangai से दोस्ती करने आए थे। और आज हालत ये हो गई है कि जो गैस सिलेंडर जिन पे इन्होंने सब्सिडी रखा, सुकन्या योजना लाया, ना जाने कितने योजनाएं लाए, आज सच्चाई है कि वो आज प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के कब्जे में आ चुके हैं। ये जो भी अलग अलग तरह के लाए, सच्चाई आज ये है कि हमारा देश अब निजी क्षेत्र हो गया है। अब किसी तरह के पब्लिक सेक्टर का कुछ बचा ही नहीं है। जो आर्मी थी उसको भी ये लोग ठेकाकरण कर चुके हैं।
प्रभाव पड़ा है भारी संख्या में।
भारी प्रभाव पड़ा है। आप जाइए फुटपाथ पे, लोगों की रहने की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है।
चलिए, हमारे साथ लेफ्ट के छात्र नेता अमन लाल थे। Mahangai जिस तरह से बढ़ रही है और जो सरकार वादा करके आई थी उन वादों को याद दिलाने का काम किया है, और जिस तरीके से जीएसटी लगाई गई है खाद्य सामग्री पर, उस पर लोग बहुत हताश है मोदी जी, आप थोड़ा समझिए उस चीज़ को कि गरीब लोगों पर ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। जो पैकेट की बात कर रहे हैं कि 25 किलो से ऊपर के अनाज पे टैक्स नहीं लगेगा, तो अब ये जानने वाली बात है कि जो किराना दुकान में बैठे हुए लोग हैं, जो पूंजीपति हैं, अब 25 किलो के पैकेट में से भी जब तौल के दो किलो पाँच किलो दे रहे हैं तो जो छब्बीस रुपये आटा था उसको तीस रुपया कर दिया गया है, बत्तीस रुपये जो चावल था उसको छत्तीस रुपया कर दिया गया है। तो भारी प्रभाव पड़ रहा है लोगों पर। और जो ज़िंदगी भर टैक्स भरते हैं, जब बुढ़ापे के अवधि में आते हैं, जब उनको वृद्ध आप घोषित करते हैं, तो उनको मात्र एक रेल सेवा भी नहीं दे सकते हैं मुफ्त में, और तो कोई सेवा मिल नहीं रहा उनको। जो भी प्रतिक्रिया आम लोगों का है, आप लोग जो देख रहे हैं वीडियो को, कमेंट करके बताइए कि सरकार जो वादा करके आई थी उस वादे पर कितना काम किया है और क्या इन जो काम जो सरकार कर रही है इससे किसको लाभ हो रहा है। जो भी प्रतिक्रिया कमेंट करके बताइए। फेसबुक पर देख रहे हैं शेयर कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।